आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi friends, इस क्वेश्चन से पूछा है which of the following reaction will take place at the anode during electrolysis of copper sulphate using copper electrodes. ठीक है, तो यहाँ पे हमें जो सबसे पहले देखना है वो है कि हमारे इलेक्ट्रोड्स है कॉपर के, कॉपर इलेक्ट्रोड मतलब ये कॉपर क्या है, कॉपर एक एक्टिव इलेक्ट्रोड है, वो इनर्ट इलेक्ट्रोड नहीं है। तो कोई भी अगर एक्टिव इलेक्ट्रोड रहता है तो क्या होता है, always electrode is oxidized at anode. ठीक है, कोई भी अगर हम एक्टिव इलेक्ट्रोड लेते हैं तो हमेशा इलेक्ट्रोड की ही ऑक्सीडेशन होती है, कुछ भी सोल्यूशन प्रेजेंट हो, रिगार्डलेस ऑफ सॉल्यूशन प्रेजेंट। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, कॉपर इलेक्ट्रोड है, राइट। तो अगर कॉपर का ऑक्सीडेशन होना है तो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन्स लीव करेंगे, so C U two plus plus two electrons. ठीक है, ये होगा हमारा रिएक्शन। ठीक है, तो हमारा जो आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा ऑप्शन वन, कि कॉपर सॉलिड से copper two plus plus two electrons. ठीक है, ये होगा हमारा आंसर। रिएक्शन में क्या होता है एक्चुअली, जो कॉपर होता है वो एनोड से, वो एनोड पे डिसॉल्व हो जाता है सोल्यूशन में, और फिर वो कैथोड में जाके जो कॉपर टू प्लस है वो रिड्यूस होके कैथोड पे डिपॉजिट हो जाता है। इससे क्या होता है, हमारा जो एनोड होता है वो धीरे धीरे क्या होता है, धीरे धीरे रिड्यूसेस इन थिकनेस, मतलब उसकी जो थिकनेस होती है वो रिड्यूस होती है, और कैथोड की क्या होती है, इंक्रीज होती है, इंक्रीजेज इन थिकनेस। ठीक है, तो हमारा जो आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो क्या हो गया, ऑप्शन वन।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।